ये अव्यक्त इशारे, ब्रम्हा वाप के हर कर्म रूपी कदम पर कदम रखते हुए संपन्न और संपूर्ण वनो, तीन, जैसे ब्रम्हा बाप इतनी बड़ी फर्स्ट अथॉरिटी होते हुए भी कितना सहन किया, बच्चों से भी सुना तो अज्यानियों से भी सुना, इंस कोई एक के लिए कुछ बोलता भी है तो दूसरा चुप रहे, इसमें दस बारी सुनने की हिम्मत चाहिए